Current affairs in one minute. एक PM to launch development projects worth over एक लाख दस हजार रुपये crore during his five state visit. प्रधानमंत्री अपनी पाँच राज्यों की यात्रा के दौरान एक लाख दस हजार करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे। दो FM Nirmala Sitharaman to inaugurate National Conference of Enforcement Chiefs on March fourth. वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण चार मार्च को प्रवर्तन प्रमुखों के राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन करेगी। तीन Minority Affairs Minister Smriti Irani issues Hajj guidelines for current year and launches Hajj Suvidha mobile app. अल्पसंख्यक मामलों की मंत्री स्मृति ईरानी ने चालू वर्ष के लिए हज दिशा निर्देश जारी किए और हज सुविधा मोबाइल ऐप लॉन्च किया। चार Modi government's ruthless approach against narco trade showing effective results, says Union Home Minister Amit Shah. केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का कहना है कि नार्को व्यापार के खिलाफ मोदी सरकार का क्रूर रवैया प्रभावी परिणाम दिखा रहा है। पाँच PM Modi contributes two thousand rupees to BJP, urges everyone to be part of donation for nation building. PM Modi ने बीजेपी को दिया दो हजार रुपये का योगदान, सभी से राष्ट्र निर्माण के लिए दान का हिस्सा बनने का आग्रह। छह LG Manoj Sinha inaugurates 23rd All India Police Water Sports Championship 2023-24 at Srinagar. LG Manoj Sinha ने श्रीनगर में तेईसवीं अखिल भारतीय पुलिस जल खेल चैंपियनशिप 2023-24 का उद्घाटन किया। सात Delhi government to present budget for financial year 2024-25 on March fourth. Delhi सरकार 4 मार्च को वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए बजट पेश करेगी। आठ Shehbaz Sharif to be next Prime Minister of Hindi current affairs प्रश्नोत्तरी तीन चार मार्च 2024। एक हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य जल सूचना केंद्र एस डब्ल्यू I C स्थापित करने का निर्णय लिया है? उत्तर ओडिशा। ओडिशा सरकार जल संसाधन डेटा के समन्वय, भंडारण और प्रसार के लिए राज्य जल सूचना केंद्र एस डब्ल्यू I C की स्थापना कर रही है। जल संसाधन विभाग के तहत संचालित इसका उद्देश्य ओडिशा के लिए जल मौसम संबंधी डेटा का एक व्यापक भंडार बनाए रखना है। केंद्र में जल संसाधन प्रबंधन और डेटा प्रबंधन के विशेषज्ञ तैनात होंगे। इसके अतिरिक्त संविदा पर्यवेक्षकों की मंजूरी से ओडिशा में आंतरिक बाल विकास सेवाओं में सेवा वितरण में वृद्धि होगी। दो सिंदरी उर्वरक संयंत्र, जो हाल ही में खबरों में था, किस राज्य में स्थित है? उत्तर झारखंड। पीएम मोदी ने भारत की यूरिया मांग को संबोधित करते हुए 1 मार्च 2024 को झारखंड में हल सिंदरी उर्वरक संयंत्र को समर्पित किया। देश को सालाना 360 लाख मीट्रिक टन की जरूरत है, लेकिन 2014 में सिर्फ 225 लाख मीट्रिक टन ही उत्पादन हुआ। सरकारी प्रयासों की बदौलत पिछले दशक में उत्पादन बढ़कर 310 लाख मीट्रिक टन हो गया। तीन हाल ही में कौन सा राज्य A B P M J A Y के तहत पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य बना?
उत्तर, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करके एक मील का पत्थर स्थापित किया है, जिससे आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है। राज्य में पचास हजार सत्रह, नौ सौ बीस जारी किए गए कार्ड हैं, जिससे तीन हजार सात सौ सोलह अस्पतालों में चौहत्तर हजार तीन सौ बयासी, तीन सौ चार व्यक्तियों को लाभ हुआ है। चार, हाल ही में खबरों में रहा अमराबाद टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? उत्तर, तेलंगाना। हालिया भारत में तेंदुओं की स्थिति रिपोर्ट के अनुसार तेलंगाना के अमराबाद टाइगर रिजर्व में तेंदुए की आबादी में काफी वृद्धि हुई है। 2611.4 वर्ग किमी में फैला ये भारत के सबसे बड़े बाघ अभ्यारण्यों में से एक है और कोर क्षेत्र में दूसरा सबसे बड़ा है। मूल रूप से नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व का हिस्सा, अमराबाद टाइगर रिजर्व राज्य के विभाजन के बाद उभरा। पाँच, नेटवर्क प्लानिंग ग्रुप एनपीजी की छियासठवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? उत्तर, नई दिल्ली। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के अतिरिक्त सचिव की अध्यक्षता में नई दिल्ली में छियासठवीं नेटवर्क प्लानिंग ग्रुप एनपीजी की बैठक में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की तीन और रेल मंत्रालय की दो परियोजनाओं का मूल्यांकन किया गया। Integrated multi modal NPG connectivity infrastructure मंत्रालयों के लिए एकीकृत योजना और एकीकरण की देखरेख करता है, जिससे हितधारकों की बातचीत की सुविधा मिलती है। ये राष्ट्रीय बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में व्यवधानों को कम करने और दक्षता बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय मास्टर प्लान के उद्देश्यों के साथ संरेखित करते हुए आर्थिक क्षेत्र और कनेक्टिविटी बुनियादी ढांचे के निर्माण में विभागों का मार्गदर्शन करता है।
Thank you guys. आपको इसी तरह डेली करंट अफेयर चाहिए तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और बताएं कैसा वीडियो लग रहा है।